नमस्कार, हमारा सम्विधान की इस विडियो में आपका बहुत बहुत स्वाज़त है आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही महत्वपून सम्विधानिक अधिकार की हम बात कर रहे हैं अनुछे 19 की जो की सम्विधानिक अधिकार देता है भारत में हर व्यक्ति को अभिव्यक्ति की, भाशन की, अपनी बात कह देले की, चाहे वो मौखित तौर पर हो, चाहे वो लिखित रूप में हो, या चाहे वो किसी फिल्म या विडियो बनाने के माध्यम से ही क्यों ना हो. भारत में अभिव्यक्ति का अधिकार है, ये तो आम तोर पर लोग जानते हैं, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है, कि जब किसी एक व्यक्ति का अभिव्यक्ति का अधिकार, बाकी लोगों के अधिकारों से, एक प्रकार से, क्लाश होता है, तो ऐसे में क्या किया चाता है? एक दूसरा सवाल, क्या आपकी अभिव्यक्ती का अधिकार आपसल्यूट है या क्या उस पर किसी प्रकार के reasonable restrictions या अंकुष भी लगाए जा सकते हैं देखिए अनुचेद 19 उन तीन अनुचेदों में से एक है जो मिलकर एक सुन त्रिभुच का निर्मान करते हैं आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 इन तीनों आर्टिकल्स या अनुचेदों पर भारत क्या समविधानिक स्वधन्तृता का पूरा संपून धाचा टिका हुआ आर्टिकल 14 या अनुचे 14 पर हम पहले ही बात कर चुके हैं अब आने वाले अगले तीन से चार विडियो में आर्टिकल 19 के बारे में आपको समझाने की पूशिश करें पहले समझते हैं कि आर्टिकल 19 की क्या भाशा है और उसके बाद आगे उधारनों के तौर पर उसको समझने का प्रयास करेंगे आर्टिकल 19 कहता है कि all citizens shall have the right मतलब सारे नागरिकों को अधिकार कोगा पहला तो freedom of speech and expression मतलब वाख, स्वातंत्र और अभिव्यक्ती का अधिकार दूसरा तो assemble peaceably and without arms मतलब शांती पूर्वा और बिना हत्यारों के मिलने का अधिकार तीसरा to form associations or unions मतलब संगम या संग बनाने का अधिकार चौथा to move freely throughout the territory of India मतलब भारत में किसी भी राज्यचेतर में आप ना सिर्फ ट्रावल कर सकते हैं लेकिन आप आजादी से गूम फिर सकते हैं पांचवा to reside and settle in any part of the territory of India भारत के राज्यचेतर में किसी भी भाग में निवास करने या बस जाने का अधिकार and finally छटवा to practice any profession or to carry on any occupation, trade or business मतलब कोई भी उपजीवी का, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार Article 19 में पहले साथ अधिकार थे, एक अधिकार और था which is to acquire and hold property लेकिन 1978 में इस अधिकार को समविधानिक दर्जा नहीं दिया गया इसे हटा दिया गया तो अब अनुच्छे 19 में ये 6 अधिकार दिये गये आज के इस संक्षप से वीडियो में समझने की कुशिश करते हैं कि what is the scope of Article 19 and specifically freedom of speech and expression which is mentioned under Article 91A Article 91A में जो अभिव्यक्ती का अधिकार दिया गया है इसका शेत्र क्या माना चाहे इसे कैसे समझा जाए उस पर आज बाचीब करते हैं देखिए हाली में आपने सुना होगा कि 21 साल की दिशारवी जो कि एक climate activist है उन्होंने अपनी सोचल मीडिया पर एक टूल किट शेयर किया ये माना जाता है कि ये इंस्पायर था Swedish climate activist Greta Thunberg से और दिशारवी के उपर एक sedition का case डाल दिया गया sedition आप लोग में से कुछ जानेंगे कि section 124 A of Indian Penal Code में sedition defined है sedition क्या कहता है पहले जल्दी से आपको इसका definition पर देती है whoever by words or either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards a government established by law in India shall be finished for life to which fine may be added or with imprisonment which may extend to three years to which fine may be added or with fine मतलब इरी भारत में कोई भी व्यक्ति कुछ ऐसे शब्दों का प्रियोग करता है जिसके द्वारा सरकार के प्रती अलगाफ पैदा होता है तो उसे sedition माना जाएगा देश द्रोह माना जाएगा तो ऐसे में जहाँ एक तरफ आर्टिकल 19 आपके समविधानिक अधिकार की बात करता है और कहता है कि भारत में सारे नागरिकों को अभिव्यक्ति का अधिकार है और उसी दूसे तरफ इनी हम देखें तो कई सारे लोगों के उपर सरकार उठाकर sedition का केस लगा देती है जैसे कि दिश्यारभी की केस में हुआ तो फिर आर्टिकल 19 को कैसे समझा जाए ये बड़ा ही महत्वपून सवाल है एक बात समझना तो जरूरी है ये जो sedition का कानून है देश्वरों का कानून है ये अंग्रेजों की देन है और आज जहां दुनिया भर में कई सारे देशों ने इस कानून की फूर तरीके से हटा दिया है भारत में इसका भोजा आज भी हम भो रहे हैं अब एक दूसरा उधारन देते हैं जैसे प्रशाद भूशन सीनियर आडवकेट हैं सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे कुछ ट्वीट किया जिसमे उन्होंने दिखाया कि उस समय के Chief Justice of India, Justice Boog Day जो है वो Harley Davidson पर बैठे हैं और वो Harley Davidson किसी और व्यक्ति की है जिसका BJP RSSS से तालुकाथ है वो और उन्होंने कुछ और भी ट्वीट करें जिन सब के को मिलाकर उनके उपर फिर से content का case लगा दिया गया अब यही कोई व्यक्ति किसी की आलोचना करता है तो क्या वो उसकी अभिव्यक्ति का अधिकार है या यही वो court या judges की आलोचना करते हैं तो content में आ सकता है और उसी ground पे आपकी अभिव्यक्ति के अधिकार को limit किया जा सकता है या restrict किया जा सकता है एक तीसरा उधारन समझने की कोशिश करते हैं दिखिए आपने सुना होगा की movie पदमावत जो की संजलीला भनसाली की एक बड़ी movie थी इसमें दीपिका पादु कोन थी रंबीर सिंग थे और कुछ लोगों का ये कहना था कि इस movie में अभिव्यक्ति का अधिकार तो ठीक है लेकिन चुकि आप इतिहासित किरदारों की बात कर रहे हैं इतिहास के साथ छेरचार करना उन्हें मानने नहीं होगा और यदि ये movie release होती है तो देश में कहीं जगव पर public order की भी situation create हो सकती है इसलिए कहीं लोग court गए और उन्होंने कहा कि इस movie को release होने से मना कर देना चाहिए court ने ultimately इस case में कहा कि यदि आपको movie ना पसंद आए तो आप movie ना देखें लेकिन ये film बनाने वाले का अभिव्यक्ती का अधिकार है फिर इसमें इतिहासिक किरदार ही क्यों ना शामिर हो और ये भी जरूरी है कि भली इतिहास की जहां पर हम बात करते हैं ये बहुत महतुकून है कि इतिहास की साथ आप discussion कर सकते हैं आप debate कर सकते हैं critically analyze कर सकते हैं हाँ किसी प्रकार की obscenity नहीं होना चाहिए तो ये सारे मुद्दे जो हैं वो कही ना कहीं freedom of speech and expression से जुड़े हुए हैं freedom of speech and expression ये जो हमने 6 अधिकार पड़े article 19 में ये एक group of rights हैं ये एक individual right नहीं है ये bunch of rights नहीं माना जाता है और इहे natural rights माना जाता है मतलब प्राकर्तिक अधिकार ये मानवो द्वारा दिये नहीं दे और इसलिए इन्हें मानवो द्वारा वापस लिया भी नहीं जा सकता ये statutory rights नहीं है ये contractual rights नहीं है इन्हें सम्विधान में सुप्रीम कोट ने अलग लग judgments के द्वारा in-alienable rights मतलब अक्षम में अधिकारों का डर्जा दिया हुआ है ये जो 6 अधिकार हैं इनके अलावा भी बहुत सारे अधिकारों को सुप्रीम कोट ने article 19 में पढ़ दिया है इसका एक उधारन सबसे महभूपूर उधारन है right to press मतलब मीडिया या प्रेस वाले लोगों का अधिकार इसके उपर अगले वीडियो में बहुत सारे judgments आपको आपके साथ साचा करूगी लेकिन इस वीडियो में कुछ और अधिकारों के बारे में समझते हैं पहली बात जैसे कि Jammu and Kashmir State Legislative Assembly ने एक कानून बनाया कि यदि कोई भी elected member जिस party के द्वारा चुनकर आया है चुने जाने के बाद या उसके election के बाद यदि वो कोई और political party जॉइन कर लेता है तो anti-defection law के अंतरगत उसे अपनी seat छोड़नी पड़ेगी मतलब अब वो legislative assembly का पार्ट नहीं होगा इसे court में challenge किया गया और ये कहा गया, ये दलील दी गई कि मेरा dissent करने का अधिकार मेरी अभिवत्ती के अधिकार के अंतरगत आता है मतलब यदि मैं किसी party का अपार्ट नहीं रहना चाहती तो ये मेरे अभिवत्ती का अधिकार है लेकिन court ने कहा कि जी नहीं defection जो है, मतलब ये जो एक practice है कि एक party छोड़कर दूसरी party join कर लेना politicians के द्वारा ये अपने आप में बड़ी problematic है और जहां तब legislative members के अधिकारों के बाद है इसके लिए सम्विधान में अनग provisions है जैसे article 105 और article 194 इसलिए इसे article 191a में protection नहीं दिया जाएगा इसका मैं आपको judgment जली से बता देती हूँ जज्ज्मिंट है मियन बशीर वर्स स्टेट अफ चाहुन कश्मीर AIR 1982 JNK पेज नमबर 26 defection की जो बात है या जो legislative members है, MLAs है या members of parliament है उनके अधिकारों को एक तरफ और article 19 को किस तरह से देखा जाए इसमें बहुत सारे judgment है इसमें एक लैंड में judgment इसमें जो सारे समधान पढ़ने वाले बच्चों को बताया जाता है वो है किहोटो होलोहन वर्स जकिलू AIR 1993 Supreme Court 412 इसमें एक तरफ जो है फाली एसनारिमन, शान्ती भूशन जी, कपिल सिब्बल जी, सोली सोराब जी जो उसमें एट्रॉनी जेरल थे इस परकार के बड़े-बड़े वकील थे जो 10th amendment जो भारत के समधान में इंट्रोडूस किया गया था 10th schedule माफ कीजिएगा उसको जो है उस पर अपनी दलील दे रहे थे और दूसी तरफ जो थे वो रामजीत मलानी जी जी थे जिनका ये कहना था कि इस प्रकार का 10th schedule के द्वारा जो amendment से भुधार में किया गया है वो गयर समधानिक है तेकिन ये पूरा मामला जो है वो भी defection law से ही संबंदित था इसमें भी ultimately quote ने ही कहा कि anti-defection is a social evil practice इसको किसी भी प्रकार से खत्म करना जरूरी है और इसलिए उसे article 19 की अंतरगर freedom of speech and expression में अभिवत्ती के अधिकार नहीं माला जा सकता जो MLA's और MPs के parliamentary privileges, legislative assembly privileges की बात करता है और दूसरी तरफ article 19 है इन दोनों को आपस में कैसे देखा जाए कौन जादा बड़ा है या कौन जादा महत्वपून है एक उधारन के तौर पर समझने की कोशिश करते है यदि किसी elected MLA का assembly दोरा temporary suspension कर दिया जाता है तो क्या वो व्यक्ति कोट जाकर ये कह सकता है कि मेरी article 19 या अभिवक्ति के अधिकार का violation हुआ है ये सवाल आया अलगपुरम आर मोहनराच वर्सिस तमिलाडू लेजिसलेटिव असेमली 2016 वॉल्यू 6 SEC पेच नमबर 82 यहां पे कोट में एक बहुत ही डीटेल जज्जमेंट में कुछ basic principles लेडाउं किये उन्होंने कहा कि एक तरफ article 105 और 194 है लेकिन उनमें कोई reasonable restrictions नहीं दिये गए है जिस प्रकार से article 90 में दिये गए है article 19 जो 1A हमने पड़ा उसके क्या क्या grounds पे restrict किया जा सकता है उसे article 19 सब क्लॉस 2, 3, 4, 5 और 6 में दिया गया है अगले आने वाले वीडियो में reasonable restrictions पर आपको अलग से मैं बताऊंगी कि किन-किन grounds पे आपके article 19 1A में दिये गए अधिकारों को restrict किया जा सकता है उन पर उचित अंकुष लगाया जा सकता है लेकिन court ने कहा कि article 105 और 194 में इस प्रकार की कोई restrictions नहीं है लेकिन article 105 और 194 में जो elected members को parliamentary या legislative privileges दिये गए है वो केवल assembly की चार दिवारों के अंतरगत है article 19 सब जगे applicable है उसका इस प्रकार से कोई छेतर में कोई limitation नहीं है इसलिए court ने कहा ये दोनों बिल्कुल अलग है और जहां तक elected members के अधिकारों की बाद कोती है तो उसे 105 और 194 में दिखा जाएगा यदि उनका काम, कार या कोई भी बात पर जो अंकुष लगाया जा रहा है वो parliamentary में, parliament या legislative assembly में बोले गए बचनों के लिए लगाया जा रहा है तो उसमें article 105 और 194 applicable होगा Article 19 applicable नहीं होगा अब आते हैं video या films के माध्यम से अपनी बात कहने का अधिकार लेकिए इसमें भी बहुत अच्छा nuance है जो आपको समझना चाहिए कोट ने कहा है कि जहां तक एक फिल्म बनाने वाले का अधिकार है वो एक फिल्म सिर्फ दिखाने वाले के अधिकार से अलग है मानिए गा कि कोई exhibitor of films है जिसका काम केवल profit कमाना है और movie दिखाना है उन्होंने movie बनाई नहीं तो वो freedom of speech and expression claim नहीं कर सकते लेकिन हाँ फिल्म बनाने वाले जरूर freedom of speech and expression claim कर सकते हैं इसमें एक महतुपून जज्जमेंट आया इसमें कोट ने कहा कि जो Cinematograph Act है भारत में उसके जो relevant sections है sections 4 और sections 5-8 उसमें यह requirement है कि movie release करने के पहले आपको एक board से certification लेना पड़ेगा for reasonable restriction है वो किसी प्रकार से फिल्म बनाने वालों के अभिवत्ती के अधिकार के साथ हस्तशेप नहीं करता देविदास रामचंडर तुल्जापुरकर वर्से स्टेट अफ महरास्टरा 2015 volume 6 page number 1 इसमें कोट ने specifically कहा that even if you are showing historical figures in the film there can be disagreement, dissent, criticism, critical evaluation as long as there is no obscenity मतलब ये लिए आपकी movie में atheistic figures शामिल है तो आप उपर चर्चा कर सकते हैं खुले टॉप पर सिर्फ obscenity नहीं होना चाहिए जहां हम अभिव्यक्ती के अधिकार की बात करते हैं याद रखिएगा उसमें right to silence भी शामिल है मतलब ये लिए मैं एक नाकरिक हूँ और मैं आपकी बात नहीं सुनना चाहती तो मेरे अभिव्यक्ती के अधिकार में ये भी शामिल है कि आप जबरदस्ती कुछ बातें मुझे सुनाए ना यहीं से loudspeaker से सम्मंदित जो कानून है उनका उद्गम हुआ इसका मतलब कि ये लिए कोई व्यक्ती बड़े-बड़े loudspeaker पे कुछ चीजें गाने चला रहा है या कोई भाशन चला रहा है तो वो मेरे अभिवक्ती के अधिकार का भी उलंगन माना जा सकता है अब आप सोचेंगी कि लेकिन जब religious functions होते हैं मानिएगा कि अलग-अलग धर्मों में जो अलग-अलग festivals के समय पे बड़े-बड़े loudspeakers का उपियोग होता है उसका क्या तो वहां पे religious rights आ जाते हैं वो एक अलग section आ जाता है तो article 19 को जब religious rights के साथ बैल्स किया जाएगा तो पिर कहानी जो है वो बिल्कुल भी बदल दी जाएगी एक judgment में आपके साथ और शेयर करना चाहती हूँ PUCN versus Union of India 2003 volume 4 SEC page number 399 इसमें court ने कहा कि right to freedom of speech and expression में right to know the antecedence of the people who are contesting elections is also included मतलब आपके जानने के अधिकार में ये भी शामिल है article 19 में कि जो लोग election के लिए खड़े होते हैं उनकी antecedence क्या है उनका कितना back balance है, उनके पास कितनी गाड़ी है, कितनी उनकी income है ये सारी चीजें जानने का अधिकार या right to know about the antecedence of your candidates ये भी article 19 में शामिल है तो आपने देखा कि article 19 जो है freedom of speech and expression तीन चार शब्दों में कह देता है तेकि 19 1 A कि इस freedom of speech and expression में right of filmmakers, right of press people, laws regarding defection तो ये बड़ा ही व्यापक है अब सवाल उठता है कि किनकिन grounds पे इसको restrict किया जा सकता है और दूसरी बात कि right to press कैसे भारत में evolve हुआ इन डोनों चीजों पर बात करेंगे अगले वाले वीडियो में देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और क्या मेरी बात आप तक पहुच रही है क्या आपके सवाल है मैं आपके comments बड़ी ही दिल्चस्पी के साथ पढ़ रही हूँ मुझे जरूर बताएं comment box में देखने की बहुत बहुत धन्यवाद मैं अधिवक्ता अपनी बात से दवायर के और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकान पर क्लिक करें स्वतंत पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं और अपनी राशी चुनें